जंडूता थाना की पुलिस टीम गश्ट करते हुए जब बदोल जंगल रवान हुए तो जंडूता से नंदन गराउं सडक पर बदोल के पास से कोल्टो कार सडक की नारे खड़ी थी जिसमें एक व्यक्ति पिछली सीट पर बैठा हुआ था जो पुलिस टीम को देखकर घबर गया और हर बड़ाने लगा लेकिन पुलिस ने व्यक्ति को वहीं पर पकड़ लिया और जब गाड़ी को चेक किया तो गाड़ी की पिछली सीट पर पीले रंग का लिफाफा बरामत हुआ जिसे खूलने पर उसमें चिट्टा पाया गया जब पुलिस ने उसका वजन किया तुवे 15 दिशमलव 10 ग्राम पाया गया और एलुमीनियम कोईल का रोल वेंग मशीन तथा 10 सरपे वा 100 रपे की नोट फोल्ड हुए पाये जिसको लेकर जंडुता पुलिस टीम ने एंडी पीएस एक्ट की तहत मामला दर्च कर लिया है वहीं मामली की पुष्टी करते दोल जंगल की ओर से गश्ट करते हुए जा रही थी तो वहीं पर सड़क किनारी कोल्टो कार पुलिस टीम को खड़ी दिखाई दी जब गाड़ी के पस पुलिस टीम पहुंची तो उसमें एक व्यक्ति बैठा पाया गया जो टीम को देखकर घबरा गया और भागनी की कोश बन्दोर जनमत के आस पाच जो फाच प्रवाध नाका बंदी बचल रहों तो उस तुरान में एक गाड़ी को दो संदिक थार्थ में ड़ो चेक है गाड़ी में एक खड़ी में टो बैठा पाच जो इस में गाड़ी की साच जीगे तो साच जो तो तो इस व्यक्ति के आपको बता दे कि जंडुता की पुलिस टीम बदोल जंगल की और गश्ट करती हुए जा रही थी तो वहीं पर सड़ किनारी कोल्टो कार पुलिस टीम को खड़ी हुई दिखाई दी जब गाड़ी के पस पुलिस टीम पहुंची तो उसमें एक व्यक्ति बैठा पाया गया जो टीम को देखकर घबरा गया और भागनी की कोशिश करने लगा लेकिन पुलिस टीम ने उसे वहीं पर दोबोच लिया और जब गाड़ी की चेकिंग की गई तो उसमें चित्टा बरामत हुआ पुलिस टीम ने व्यक्ति को गिरफतार कर लिया है और आगामी कारवाई चारी ह पंजाब के से टीवी के लिए बिलासपूर से सुभाश ठाको की रिपोर्ट